ओम शांति। 12 अप्रैल 2021 की साकार मुरली से हम Homework लेंगे। आज बाबा ने इस मुरली में अटेंशन दिलवाया है कि ये क्यामत का समय है और हमें अब घर जाना है, तो घर जाने के लिए पावन बनना है। तो आज सारा दिन हम इस बात पर अटेंशन देंगे कि पावन बनना है तो आज मुझे सारा दिन व्यर्थ बातों से अपनी बुद्धि को डिटैच रखना है और याद की यात्रा में रहकर अपने विकर्म विनाश करने हैं। तो क्यामत के समय में हम अपने को पावन बनाने के लिए आज मुख्य धारणा ये करेंगे, बुरे संग से अपने को बचाएंगे। तो संग कई तरह का होता है, नेगेटिव संकल्पों का भी संग होता है, हमारी भावना दूसरे के लिए अशुद्ध होगी तो वो नेगेटिव भावना का भी संग है। तो इंटरनल सूक्ष्म जो हमारा बुरा संग है उस पर अटेंशन देंगे तो बाहर के संग का भी हमारे ऊपर प्रभाव नहीं आएगा। और फिर अब घर जाना है तो कोई भी बात में हमने डिबेट में नहीं जाना है, हर विस्तार को सार में लाने की कोशिश करनी है। अगर ज्ञान सुनाते समय कोई डिबेट करे तो भी बाबा कहते हैं डिबेट में टाइम वेस्ट नहीं करना है, फालतू बातों में बुद्धि भी नहीं लगानी है। जैसे कि कोई कहता है 500 वर्ष में इतने जन्म हुए, क्राइस्ट को आए हुए 2000 वर्ष हुए तो उनके इतने जन्म हुए, तो बाबा ने बोला इन बातों में भी अपनी बुद्धि लगाने का अभी ये समय नहीं है। अब हमने संपूर्ण पावन बनना है तो सारा दिन ही याद रखना है कोई भी बुरी आदत मेरी स्थिति को खराब ना करे और मेरी पवित्रता में विघ्न ना डाले और भूलें नहीं करनी है। तो भूलें करते जाएंगे तो हम पवित्र नहीं बन पाएंगे। आत्म अभिमानी रहने का अटेंशन देना है। आत्म अभिमानी अर्थात कर्म करते, व्यवहार में आते, संबंध में आते, आत्मा के जो नेचुरल नेचर है, ईश्वरीय गुण है जो आत्मा के अंदर, उनको कर्म में यूज करना है, संबंधों में यूज करना है। तो बाबा से योग लगाना है और बुद्धि में चलते फिरते चक्र को भी घुमा, घुमाते रहना है। तो बाबा ने कहा कि तुम स्वीट होम को याद करेंगे तो तुम स्वीट होम में चले आएंगे।
तो ये प्रैक्टिस करते रहना है। तो बाबा ने कहा कोई भी अगर विकारी है तो वो मेरे पास नहीं आ सकता है। तो अपने अंदर से जो पतितपना है, ये बाबा ने कहा ये बहुत बड़ा रोग है, इसको मिटाना है। तो हमने बाहर से तो विकारों से अपने आप को मुक्त कर लिया, लेकिन अभी सूक्ष्म संस्कारों का पतितपना बीच-बीच में हमें तंग करता है। आज हमने उस पतितपने से मुक्त होने पर सारा दिन अटेंशन देनी है। और बाबा को आज हम तीन रूपों से याद करेंगे, बाप, टीचर, सतगुरु, और तीनों रूपों से होने वाली प्राप्तियों को भी चलते फिरते बुद्धि में इमर्ज करते रहेंगे। तो व्यर्थ बातों से बुद्धि किनारा करती रहेगी। तो बाबा Aaj ki Murli में बाबा के बहुत सारे टाइटल्स आए हैं और बाबा हमें क्या बनाने आए हैं, आया है, इस बात पर भी हम चिंतन करेंगे। जैसे कि बाबा बिगड़ी को बनाने वाला है। तो आज तक हम आत्माएं विकारों के कारण, पुराने और विकारी संस्कारों के कारण बिगड़ चुके थे। तो बाबा अभी हमें बिगड़ी को बनाने आया, मीन्स हमें पावन बनाने आया है। बाबा भोलानाथ है, मीन्स हमारे विकार लेकर के हमें सतयुग की बादशाही देते हैं। बाबा सतगुरु है, शिक्षक है, पतित पावन है, ज्ञान का सागर है, नॉलेजफुल है, लिबरेटर है। आ, ये सारे टाइटल्स बाबा की मुरली में आए हैं। इन सभी स्वरूपों के द्वारा बाबा ने संगम पर हमें बहुत सारी प्राप्तियां कराई हैं, उनका हम चिंतन करेंगे। तो बुद्धि हमारी ज्ञान चिंतन में रहेगी तो व्यर्थ से मुक्त रहेगी, बाबा की लगन में मगन रहेगी, तो आत्मा पावन होती जाएंगी। तो आज बाबा ने एक बात पर और अटेंशन दिलवाया कि जो बच्चे सर्विस करते हैं वो बाबा को बहुत प्यारे लगते हैं। तो जब हम स्वरूप से सेवा करेंगे तो बाबा की याद स्वतः आएगी। तो सारी मुरली का एक ही पॉइंट पर पूरी मुरली कवर हो जाती है कि ये ध्यान रखें क्यामत का समय है, तो मुझे पावन बनना है। तो अपनी धारणाओं को जो आज बाबा ने मुरली में बताई हैं उसको जीवन में लाएंगे। ओम शांति।